तो बीजेपी वो पार्टी है, वो समुद्र है जहां पे चिराग पासवान जैसे सैकड़ों नेता लोग समाहित हो जाते हैं। ये हेलीकॉप्टर वाला जो फड़फड़ हवा है ना, कृत्रिम बनाया हुआ, वो हवा है और कुछ नहीं है चिराग पासवान जी। नरेंद्र मोदी इनको गले लगाने को तैयार है और ना अमित शाह जी समय देने को तैयार है। तो एक फोन पे आ जाता है साहब शराब और चखने के साथ आ जाता है। तो अकेले बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट क्या है साहब? चिराग पासवान जी का इस बार वो हालात बीजेपी कर दिया है कि ना ही लेने में अंदर बन रहा है और ना उगलने में बन रहा है। और ये नकली हनुमान और नकली शेर, ये चिराग पासवान जी ख्याली पुआ पका रहे थे, ठेकेदार बनने की कोशिश कर रहे थे, ये नकली शेर और नकली भालू।
कुढ़नी उपचुनाव को लेकर तमाम जो राजनीतिक दल हैं वो नेताओं को लगाए हुए हैं समीकरण के हिसाब से। बात हम इस वीडियो में पासवानों की करेंगे, चूंकि एक बड़ा तबका पासवानों का है, बीस हजार वोट है, वो इस बार किसे वोट करेंगे? क्योंकि चिराग पासवान और बीजेपी के रिश्तों के बीच जो है वो खटास देखने को मिल रही है और एक कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा असर जो है वो पासवान समाज पर पड़ेगा। मेरे साथ युवा बिहार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष इंजीनियर राजकुमार पासवान जी हैं, आप भी कुढ़नी लगातार घूम रहे हैं, हम देख रहे हैं। आप कह रहे हैं कि महागठबंधन को जीतना चाहिए, पासवान उनको वोट करेंगे। चिराग के नहीं जाने से पासवान समाज पर कितना असर पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी के साथ रिश्ते बहुत ठीक नहीं दिख रहे हैं।
देखिए, ये चिराग पासवान जी ख्याली पुआ पका रहे थे और बिहार के जो सात परसेंट पासवान लोग हैं ठेकेदार बनने की कोशिश कर रहे थे, ये नकली शेर और नकली भालू दोनों मिलके जिस जंगल में ले जाना चाह रहे थे बिहार के पासवानों को, वहाँ पे वो पासवान लोग महफूज मतलब कि सुरक्षित नहीं महसूस कर रहे हैं। और कुढ़नी की जहाँ तक सवाल है तो कुढ़नी में चिराग पासवान जी का इस बार वो हालात बीजेपी कर दिया है कि ना ही लेने में अंदर बन रहा है और ना उगलने में बन रहा है। सांप छुछुंदर वाली हालात बन चुकी है। इनकी आपको बता दूं कि बीजेपी भाव तक नहीं दे रही है और ये खुद ब खुद इनके लोग कह रहे थे, लेकिन अब इनके छोटभैया नेता लोग हैं, उनको देख रहे हैं कि बोल रहे हैं बीजेपी के खिलाफ। तो बीजेपी वो पार्टी है, वो समुद्र है जहां पे चिराग पासवान जैसे सैकड़ों नेता लोग समाहित हो जाते हैं और वहां पे संघ भाजपा, खास करके भाजपा का सपोर्टिंग जो संगठन है संघ, वो ग्राउंड लेवल पे उनका असेसमेंट होता है और वो जान चुकी है कि बिहार का पासवान लोग चिराग के साथ नहीं है। चिराग सिर्फ अपने जो काफिला ले जाते हैं उस काफिला में डेढ़ सौ का काफिला अगर है तो उसमें मान लीजिए कि पाँच पाँच गो काज करता है अगर, तो साढ़े सात सौ आदमी उनके अपने जिंदाबाद करने वाला, वो ओरिजिनल पासवान नहीं होते। पासवान भाई लोग जो गांव में हैं वो लोग जान रहे हैं, सुनते जरूर हैं, लेकिन जानते हैं, उस दिन को देखा है। दो अप्रैल दो हज़ार अठारह की घटना सबको याद है कि किस तरह से एट्रोसिटी एक्ट पे बीजेपी ने उसको खत्म करने का, ये बाप बेटा यानी कि स्वर्गीय रामविलास पासवान जी और ये नकली हनुमान और नकली शेर, ये दिल्ली में बैठ के कहे कि जो सड़कों पे दलित है वो दलित नहीं है, वो उपद्रवी लोग हैं। तो ये लोग ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर चुके हैं, समृद्ध दलित को आरक्षण छोड़ने की बात करते हैं और इनके पिताजी स्वर्णों को दस परसेंट आरक्षण दिलवाए। तो इस हालात में चिराग पासवान के साथ बिहार का पासवान ना चाचा pashupati kumar paras के साथ है, न इनके साथ है। वो अपना नेता ढूंढ रहे हैं और वो नेता में एक सिर्फ और कोई दिख रहा तो इंजीनियर राजकुमार पासवान।
अच्छा राजकुमार जी, एक सवाल है कि बीजेपी के साथ चिराग पासवान के रिश्ते वर्तमान में कुछ अच्छे नहीं दिख रहे हैं, क्या लगता है क्या वजह बड़ी रही होगी जिस वजह से भारतीय जनता पार्टी जो है चिराग पासवान को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दे रही है?
आप साहब, कोई भी पार्टी है, आप इतना ही बता दीजिए कि कोई भी पार्टी हो, हम भी काम कर रहे हैं बिहार में, हमारे भी सभाओं में हज़ार, दो हज़ार, पाँच सौ, ढाई सौ की भीड़ होती है, मैं भी संबोधन करता हूं हर एक जिला में। तो क्या सरकार नोटिस नहीं करती है, आईबी रिपोर्ट नहीं करती है किस तरह का कार्यक्रम हुआ, क्या हुआ, सरकार का पल पल का रिपोर्ट रहता है। और ये रही बात है कि ये हमेशा कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री का कैंडिडेट होंगे, मुझे मंत्री बनाया जा रहा है। तो आपको बता दूं कि बीजेपी से ना नरेंद्र मोदी इनको गले लगाने को तैयार है और ना अमित शाह जी समय देने को तैयार है। तो ये किस बेस पे, किस आधार पे कहते हैं, सो दुर्भाग्यपूर्ण है। इनके पिताजी का जो कद था, वाकई में अपने जाति के लिए पांच काम भी नहीं किए, कुछ काम किए हैं केंद्र में मंत्री रह करके, और भारत सरकार की योजना होती है, करना मैंडेटरी करना ही पड़ता है जनहित में। तो आपको बता दूं कि उनका कद और चिराग पासवान के कद में बहुत फर्क है। ये हेलीकॉप्टर वाला जो फड़फड़ हवा है ना, कृत्रिम बनाया हुआ, वो हवा है और कुछ नहीं है चिराग पासवान जी के साथ।
क्या लगता है बीजेपी को ऐसा लग रहा है कि चिराग के पास वोट नहीं है और चाचा के पास है, इसीलिए चाचा को सटाइए, चिराग को दूर रखिए?
इनके चाचा लोजपा में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान हो, चाहे अब जो पहले जो रामविलास पासवान जी वाली जो लोक जनशक्ति पार्टी है, उसके वो चाणक्य हैं pashupati kumar paras जी, और वो चाणक्य को सब लोग जानते हैं केंद्र से लेके बिहार तक कि कैडर उनके पास था। आज भले ही युवा, चंद युवा नौजवान लोग जो अबोध हैं वो उनसे अलग हो जाए, लेकिन पुराने चावल लोग उन्हीं के साथ हैं और उनसे भी अब नाराजगी है बीजेपी के कारण, तो वो लोग भी सब छट चुके हैं, कट चुके हैं। अब जो चेहरा देख रहा वो मेरे तरफ देखा जा रहा है। युवा बिहार सेना एक पार्टी जो विकल्प के तौर पे मिल रहा है पासवानों को कि मेरी पार्टी है, तो वो पासवान लोग उधर देख रहा है, सात परसेंट पासवान। चिराग सिर्फ ये नकली भालू नकली शेर के खेल में बिहार का पासवान बर्बाद हो रहा है।
एक अंतिम सवाल छोटा सा जवाब से ले लेंगे, क्या लगता है कि आने वाले 25 के चुनाव में या 24 के चुनाव में तेजस्वी के सामने चिराग खड़ा हो पाएंगे?
देखिए साहब, चिराग पासवान और तेजस्वी यादव में दोनों में फर्क है। वो उनको एक बड़ा कैडर, उनके पिताजी ने अपने परिवार और अपने अप, अपने परिवार के साथ साथ लाखों हजारों और पाँच सौ हजार लोगों को तो एमएलसी बनाया, लाखों लोग को सरकारी में महकमे में उनको कुर्सी पे बैठाया और एमएलसी बनाया, मंत्री बनाया, विधायक बनाया, सांसद बनाए यादवों को जनरल सीट से। लेकिन रामविलास पासवान जी अपने परिवार के सिवा और किसी को कुछ नहीं कर पाए, समझे। तो इस तरह की राजनीति है। तो वो तेजस्वी यादव को एक बड़ा कैडर है, उनकी जाति इंटैक्ट है, और ये जो जिस तरह से कर रहे हैं, अगर इनमें दम हो तो अकेले बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट क्या है साहब? अगर बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के लिए ही चले हैं तो चिराग पासवान जी को एकला चलना चाहिए और सही आईना दिखाना चाहिए बिहार की जनताओं को। तो उसमें हो सकता है कि राजकुमार पासवान भी साथ होगा। अगर वो सही मायने में अनकंफर्ट समझ रहे हैं बिहार में, तो आए युवा बिहार सेना के साथ गठबंधन करें और हम भी उनको साथ देंगे बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट में। लेकिन कोई विजन ही नहीं है वहां, तो चिराग फर्स्ट और परिवार फर्स्ट है, ये हालात है उनका।
तो दूसरा सवाल ले लेते हैं, एक अंतिम सवाल बहुत छोटा। बिहार की राजनीति शराब के इर्द गिर्द घूम रही है, शराबबंदी की हकीकत क्या है? चूंकि आप गांव में जाते हैं, हमने कही आपकी तस्वीर देखी, आप झोपड़ी में जाते हैं, गांव में जाते हैं, लोगों से मुलाकात करते हैं, शराबबंदी की हकीकत क्या है? क्या वाकई में फेल है या नीतीश को अपने जिद पर अड़े हैं?
देखिए, बिहार के सम्माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को ये विजन जो था उनका शराबबंदी बहुत अच्छा था समाज सोसाइटी हित में, लेकिन जमीन लेवल पे उसको उतार नहीं पाए। गांव-गांव प्रखंड पंचायत तक ये शराब के ठेके दुकान पहुंचा दिए। लेकिन अब जब बंद किया आपने, गांधी जी का जो सपना आया उनके पास बंद किया, तो उसमें मैं उनको उनकी दोषी नहीं कहा कि हर एक जगह नीतीश कुमार जी खड़े नहीं रहेंगे, लेकिन मेरा ये मानना है कि शराबबंदी हुई है तो पूर्ण रूप से हो, और नहीं तो अगर इस तरह का अगर नीतीश कुमार जी मेरे साथ बुर्का पहन के खड़ा रहे और मैं उनके सामने शराब मंगवा लूँगा, वो हालात है, एक फ़ोन पे आ जाता है साहब शराब और चखने के साथ आ जाता है, तो ऐसी शराबबंदी नहीं। मैं इतना ज़रूर कहूँगा ये बिहार के सम्मानीय मुख्यमंत्री महोदय वो महामानव है, विकास पुरुष है, सब चीज़ में है, लेकिन शराबबंदी समझे ठीक नहीं हमको लग रहा है। और जिस तरह से समाज सोसाइटी उस समय कम बर्बाद हो रहा था, आज ज़्यादा बर्बादी हो रही है। देखिए भगवान राम, जब भगवान राम का शासन था, उनके शासनकाल में भी मदिरा पान खुला हुआ था। तो अगर भगवान राम के समक्ष नीतीश कुमार जी हैं तो इनको भी अपना मदिरा पान खोल के रखना चाहिए। वो भी एक समाज का खूबसूरती है।
चलिए, खूबसूरती है, शराब जो है वो समाज का खूबसूरती है, लेकिन हर कोई शराबबंदी को अच्छा मानता, अच्छा फैसला मानता है, लेकिन जिस तरीके से शराब धड़ल्ले से ब्लैकमेल होती है, लोगों के पास आसानी से पहुंच जाती है, तो इन तमाम चीज़ों को लेकर जो लोग हैं वो सवाल उठाते हैं। लेकिन राजकुमार पासवान थे हमारे साथ बातचीत करने के लिए। साफ तौर पे चिराग पासवान की क्या भूमिका होगी, आखिर भारतीय जनता पार्टी ने आखिर कौन सी ऐसी वजह दिखी चिराग पासवान जिस वजह से बहुत ज़्यादा तवज्जो जो है वो उनको नहीं दे रही है। कुढ़नी के उपचुनाव में पासवान क्या करेंगे? इन्होंने साफ तौर पर कहा कि महागठबंधन और नीतीश कुमार के पक्ष में पासवान वोट करेंगे, लगातार ये वहाँ पे कैंपेन भी कर रहे हैं। चलिए, पाँच तारीख और आठ तारीख का वो दिन होगा जब चीज़ें बहुत स्पष्ट हो जाएंगी, आपको तमाम चीज़ें जो है वो कैमरों में दिखेंगी कि आखिर मुद्दा क्या था, कौन कितना असरदायक रहा। इस पर मैं ही देखते रहे टॉप। नमस्कार।